एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करते अच्छे होंगे। आपका स्वागत है Shakuntala k rasoi end blog में। तो आइए चलते हैं, आज बना लेते हैं बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट medu vada recipe. तो फ्रेंड, medu vada recipe हम इस तरीके से बनाते हैं, वो आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। तो फ्रेंड, आप हमारे चैनल पे अगर नए हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। तो यहाँ पे medu vada बनाना मैं आपको सिखा रही हूँ। medu vada बनाने के लिए हमने उड़द की दाल को तीन से चार घंटे के लिए धुलाई करके अच्छे से फूलने के लिए रख दिया था। तो हमारी ये दाल बहुत ही अच्छे से फूल गई है। अब हम यहाँ पर इसको मिक्सी में पीस लेंगे। तो फ्रेंड, आपको ज़्यादा बनाना है तो दो से तीन बार में आप पीस लें। मैं यहाँ पे दो बार में पीस के आपको दिखा रही हूँ। तो फ्रेंड, यहाँ पे एक बात आपको ध्यान में रखनी है कि ये जो दाल हम पीसेंगे उसका बैटर बहुत ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं होना चाहिए। फ्रेंड, जैसे अभी मैंने पीस के आपको दिखाया है, इसी तरीके का बैटर होना चाहिए। ये इसमें अभी हम दोबारा पीसेंगे तो थोड़ा सा हल्का पतला रहेगा, नहीं तो ये इतना है इतना ही रहना चाहिए। तो पीसने के टाइम पे अगर आपको ज़रूरत पड़े तो एक चम्मच पानी डाल सकते हो, नहीं तो इसमें ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि दाल के अंदर पानी वैसे ही बहुत ज़्यादा अब्जॉर्ब हो जाता है। फ्रेंड, यहाँ पे क्या हुआ, हमारा गलती से थोड़ा सा ज़्यादा पानी दाल के साथ चला गया होगा, इसकी वजह से ये बैटर थोड़ा पतला हो गया है। पर हम यहाँ पे इसको मिक्स करेंगे तो दोनों आ, मिक्स करने के बाद में वो बैटर थोड़ा सही हो जाएगा, क्योंकि पहले वाला जो था वो बहुत ज़्यादा गाढ़ा है और ये थोड़ा पतला है। बट आपको जैसे मैंने पहले दिखाया था वैसा ही होना चाहिए। पर कोई बात नहीं, यहाँ पे थोड़ा पतला हुआ है तो क्या हुआ, मैं आपको medu vada अच्छे से इसी से बनाना सिखाऊंगी। यहाँ पे दाल को पहले अच्छे से इसी तरीके से एक ही डायरेक्शन में फेंट लेंगे, जिससे हमारी पूरी अच्छे से दाल मिक्स हो जाए। उसके बाद हमें यहाँ पे थोड़ी देर के लिए एक ही डायरेक्शन में दाल को फेंटना है, जिससे कि हमारे जो medu vada बनते हैं वो बहुत ही फूले फूले और बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटे हुए हरे धनिया। इसमें डालेंगे थोड़े से करी पत्ता, इसमें डालेंगे एक हरी मिर्ची और इसमें डालेंगे हम चाट मसाला और नमक स्वाद अनुसार, थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर। सभी को डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे।
अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा साबुत जीरा। ये ज़रूरी नहीं है जीरा डालना, आपको पसंद है तो आप डाल सकते हो, नहीं तो उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। फ्रेंड, आप सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। देखो बहुत ज़्यादा थिंक हो गया है हमारा ये बैटर, एकदम गाढ़ा हो गया है, क्योंकि जैसे ही थोड़ी देर रखा तो एकदम फूल गया है वो। एक ही डायरेक्शन में अगर आप करेंगे मिक्स तो फूल जाता है। अब हमने यहाँ पे डाला इनो, तो हमने हाफ पैकेट, आधा पैकेट इनो डाल दिया है। इनो डालने के बाद तुरंत आपको बनाना है, ज़्यादा देर तक इंतज़ार नहीं करना है। अगर आप लेट बनाना चाहते हैं तो आप उसी वक्त में नमक और इनो बाद में डालें जब आप बनाने जा रहे हों। फिर से हम अच्छे से एक डायरेक्शन में इसी तरीके से मिक्स करेंगे और बैटर हमारा बहुत गाढ़ा हो गया है, तैयार, एकदम तैयार हो गया है मेदू बड़ा बनने के लायक। तो हमने यहाँ पे एक कढ़ाई रख दी है गैस पे, जो हमारी कढ़ाई गर्म हो रही है, और हमने उसमें डाल दिया है रिफाइंड ऑयल। ये रिफाइंड ऑयल में बनाएंगे। थोड़ी देर के लिए हम ढक के रखेंगे, तब तक तेल हमारा गर्म हो रहा है। बड़ा अगर बनाएंगे तो साथ में चटनी भी चाहिए, क्योंकि मेदू बड़ा के लिए चटनी चाहिए। तो मैं यहाँ पे चटनी बना रही हूँ, इसके लिए हमने ली हुई है वो दाल भुनी हुई चने की, जिससे चटनी बनाई जाती है। और हमने यहाँ पे ली है मूंगफली, और यहाँ पे हमने लिया है थोड़ा सा नारियल टेस्ट के लिए, फ्लेवर के लिए सूखा वाला है, और अदरक का टुकड़ा लिया है, हरे धनिया लिया है, और हमने लिए है यहाँ पे थोड़ी सी हरी मिर्ची और नमक डालेंगे, और थोड़ी सी इसमें हम लाल मिर्ची डाल देंगे, और अच्छे से थोड़ा सा पानी डाल के और हम चटनी को पीस लेंगे। तो हमारी चटनी इस तरीके से बन के तैयार हुई है फ्रेंड। अब हम इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब हम चटनी के लिए बना लेंगे बहुत ही टेस्टी तड़का। इस पर कलर के लिए कश्मीरी लाल मिर्ची डाल दी है ऊपर से, और हमने एक पैन लिया, इसमें डाल दिया थोड़ा सा सरसों का तेल। और जैसे ही तेल हमारा गर्म हो रहा है तो तेल गर्म हो गया है, इसमें डाल देंगे हम सरसों यानी कि राई। अब हम इसमें डालेंगे तीन से चार लाल मिर्ची, इसमें डाल देंगे तीन से चार करी पत्ते। सभी को डालने के बाद चटकने देंगे और हम हमारी ये चटनी में तर लगा देंगे तड़का।
तो हमारी ये मेदू बड़ा स्पेशल चटनी बनके तैयार हो चुकी है फ्रेंड। हल्का सा इसको मिक्स करेंगे। देखिए कितनी सुंदर चटनी बनके तैयार हुई है। देखने में जितनी अच्छी है, खाने में तो इससे ज़्यादा अच्छी है। आप खाएँगे और बार बार इस चटनी को बनाएँगे। तो हमारी चटनी बनके तैयार हो गई है। बैटर यहाँ पे भी एकदम अच्छे से तैयार हो चुका है। अब हमारा ऑयल भी गर्म हो गया था। फ्रेंड, ये ऑयल हमने पहले अभी इसमें पूड़ियाँ छानी थी। आप ऐसे मत सोचना कि ऑयल गंदा दिख रहा है, इसमें पहले पूड़ी छानी थी, वही ऑयल है। अब हम इसमें बना लेंगे मेदू बड़ा। तो बस हमने छलनी ली, उस पर ऊपर ऑयल लगा दिया और उसके ऊपर हमारा जो बैटर तैयार किया था वो बीच में थोड़ा सा छेद किया और इस तरीके से तेल में डिप कर दिया। ध्यान रहे, छलनी आपको थोड़ी ऊपर ही रखनी है, तेल में डुबोना नहीं है, नहीं तो छलनी जलेगी, इसलिए ऊपर ही रखना है। ऑयल की वजह से वो आसानी से निकल जाता है और मीडियम गैस पर उलट पुलट करके फ्राई कर लेंगे। तो देखिए कितना अच्छा मेदू बड़ा बनके तैयार हुआ है है ना इजी? बहुत ही इजी है, बस एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरीके से हम दूसरा वाला भी बना लेंगे। बैटर थोड़ा गीला हुआ था इसलिए ज़्यादा फैल रहा है और बैटर थोड़ा सा टाइट रखेंगे तो बिल्कुल नहीं फैलेगा। अब दूसरा वाला भी हम बना के दिखाते हैं। इसी तरीके से हम बहुत सारे मेदू बड़ा बनाएँगे। फ्रेंड, याद रखें कि आपको मीडियम गैस पर ही मेदू बड़ा फ्राई करना है। फ्रेंड, ये साउथ इंडियन रेसिपी है, लेकिन आजकल तो हर किसी को पसंद है तो सब लोग बनाने लग गए हैं। फ्रेंड, आप दूसरा हम हाथ से बना के आपको दिखा रहे हैं। तो बस हाथों में थोड़ा सा बैटर लीजिए अंगुलियों पर और हाथ से उसमें अंगूठे से थोड़ा सा होल कर दीजिए और बस तेल में डिप कर दीजिए। तो मेदू बड़ा बन के तैयार हो गया है फ्रेंड। यहाँ पे हमने बहुत सारे मेदू बड़ा इसी तरीके से बना लिए हैं और एक प्लेट में मैं रखती जा रही हूँ, आपको यहाँ पे दिखा रही हूँ। और हमने ये कटोरी में चटनी रख ली है। तो हमारे ये उड़द दाल के south Indian special medu vada बन के तैयार हो चुके हैं। आपको कैसे लगे वो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। मैं तो चलती हूँ खाने, तो खाने के लिए यहाँ पे हम एक प्लेट में रख लेते हैं थोड़े से मेदू बड़ा और सबको खिलाएंगे, आपको भी खिलाएंगे। अगर आपको अच्छे लगे हों मेदू बड़ा की रेसिपी तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो में कमेंट भी कीजिए, शेयर भी कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे यहाँ क्या बनता है वो हम आपके साथ शेयर करती रहूँ और आपके साथ आपके पास उसका नोटिफिकेशन जाते रहे। हमारी ये मेदू बड़ा स्पेशल रेसिपी बनके तैयार है। लीजिए, खाओ पियो, एंजॉय करो। चैनल को लाइक सब्सक्राइब करो। बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।